आमजनु के समस्याओं के त्वरित समधान के लिए जिलाप्रशासन द्वारा जन्सुनवाई ववस्था को और अधिक प्रभावी और सुद्रण बनाया है जन्सुनवाई की नई ववस्था में नाकेवल लोगों की समस्याओं का मौके पर ही नराकरण किया ज़ा रहा है बलकि उन्हें हितिग्राही मूलक यूजनाओ से लाभान विद भी किया ज़ा रहा है मंगलवाई 16 मार्च को आउजज जन्सुनवाई में कलेक्टर धनंज्रे सिंग ने आम जनु की शिकायतों को सुना और उनका समधान किया जन्सुनवाई में जलापंचाइट CEO मनूद सर्याम अपर कलेक्टर जीपी माली सहित अनधिकारी उपसित रहे जलाइस तरी जन्सुनवाई में 87 आविदन प्राप्त हुए जन्सुनवाई में कलेक्टर के समक्ष सामजिक कारे करता सीमा कैथफास ने सौरा भथापक नामक्यूवक द्वारा सुयम की बल्दियत बदल कर लिख कर पुलिस सहित तहसिल कारे ले फमकार पाली का दंड़ादिकारी को गुमरा कर धारा 151 में जमानत कराया जाने की मामले की शिकायत कर जमानत मुरस्त किये जुआने की मांग रखी इस बात से अफगत कराया कि आटी आई के तहट निकाली गई जानकारी सी अफगत हुए कि सिटी कोथवाली हुशंगबाद में सौरा भथापक को शान्ती भंग करने के आरूप में 28-9-2020 को धारा 1517-16 डंड़ पर क्रिया सेनिता के तहट करफ़तार का नियाएक कारपाली का दंड़ दिकारी हुशंगबाद के समक्ष प्रस्तुत किया जहां से युवक को 10,000 रुपए के निजी मुचल के पर जमानत दे दी गई जिसमें इस बात का खुलासा हुआ कि जिस सारूपी युवक को जमानत दी गई उसके पिता की वल्दियत सत्य नारेंट थापक खंडेलवाल बिल्डिंग सराफा चौक खुर्शंगबाद लिखवाई गई है जब कि वास्पिकता ही है कि सीटी को तवाली पुलिस द्वारा जिस सारूप थापक पर करवाई की गई उसकी वल्दियत दूसरी है पुलिस और तहसिलदार की जाच में खंडेलवाल बिल्डिंग में निवासरा सारूप थापक नामक युवक की अलग-अलग बल्दियत का मामला प्रकाश में आया है जिससे कलेक्टर ने गंबीरता से ले दिवे जाच के आदेश दिया है जोरान समझेक कार्यकरता सीमा के अत्वास ने जनहित और शासनहित में अलग-अलग बल्दियत प्रदुश्चित होने पर दी गई हमारे चैनल में बनी रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले झाल